तो एपिसोड की शुरुआत होती है और हम देखते हैं elder bing एक क्रिस्टल को लेकर स्माइल करते हुए elder handreson की ओर देखते हैं। elder handreson बहुत ही गुस्से से elder bing के पीछे जाते हैं और ये luo feng और elder bing का बस एक प्लान था ताकि वो elder handreson को डिस्ट्रैक्ट करके दूसरे डायरेक्शन में ले जाए। luo feng एक पत्थर के पीछे छुपा हुआ था और अब वो उन तीन क्रिस्टल को लेने जाता है। दूसरी तरफ elder bing handerson के अटैक से बचते हुए काफी फास्ट जा रहे थे और elder handreson लगातार उस पर स्नो कैनन से अटैक करते हैं, लेकिन elder bing उसके सभी अटैक को डॉज कर रहे थे। ये देखकर थर्ड एल्डर और भी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और गुस्से से वो स्नो कैनन से हर तरफ स्नो अटैक करते हैं। और अब elder handreson के अटैक को चकमा देना elder bing के लिए काफी मुश्किल था, इसलिए वो एक जगह फंस जाते हैं। और इसी दरमियान elder handreson उसे एक जोरदार पंच मारते हैं, लेकिन elder bing जल्दी से अपने स्वॉर्ड को निकालकर उस अटैक को रोक देते हैं, लेकिन ज्यादा देर तक वो उसे रोक नहीं पाते हैं और handerson उसे नीचे पुश करके चारों तरफ आइस क्रिस्टल बना देते हैं ताकि वो वहाँ से भाग ना पाए। और स्नो अटैक से elder bing के स्वॉर्ड में कुछ आइस क्रिस्टल फ्रीज हो गई थी। इसी का फायदा उठाकर elder bing handerson पे आइस क्रिस्टल से अटैक करते हैं, लेकिन थर्ड एल्डर के लिए ये आइस अटैक कुछ भी नहीं था। फिर वो elder bing पे अटैक करते हैं, लेकिन elder bing इस अटैक से भी बच जाते हैं और कहते हैं थर्ड एल्डर की पावर सच में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। फिर वो थर्ड एल्डर के अटैक से बचते हुए उन पे स्वॉर्ड से अटैक करते हैं और अब elder bing अपनी रियल पावर दिखाते हैं। वो उनके पैर पे एक स्वॉर्ड अटैक करते हैं और अब लगातार elder bing बहुत ही तेजी से थर्ड एल्डर पे स्वॉर्ड अटैक करते हैं। handerson elder bing के अटैक को नहीं रोक पा रहे थे क्योंकि elder bing की स्पीड काफी ज्यादा थी, लेकिन जैसे उन्हें एक अटैक का गैप मिलता है वो काफी ठंडी हवा रिलीज करते हैं, जिस वजह से elder bing अपने अटैक को पूरा नहीं कर पाते हैं और handerson उन्हें एक पंच मारते हैं। फिर वो उसके पैर को पकड़कर काफी गुस्से से उसे जमीन में पटक देते हैं और ऊपर फेंक देते हैं। फिर वो ऊपर आकर उन्हें काफी किक और पंच मारते हैं और फिर से स्नो कैनन से अटैक करते हैं। इधर elder bing उस अटैक को डॉज करते हुए handerson पे स्वॉर्ड से अटैक करते हैं, लेकिन थर्ड एल्डर उस स्वॉर्ड को वहीं पे फ्रीज कर देते हैं और धीरे धीरे उनके बॉडी को भी फ्रीज करने लगते हैं, इसलिए elder bing उस स्वॉर्ड को वहीं पे छोड़ देते हैं। फिर elder handreson उसे एक पावरफुल किक मारते हैं और उनसे मुयाजिन क्रिस्टल ले लेते हैं और बहुत ही पावरफुल कोल्ड एयर रिलीज करते हैं, जिससे elder bing की बॉडी ही फ्रीज हो जाती है, लेकिन पत्थर से टकराने से वो बाहर आ जाते हैं और अब जाकर इन दोनों की फाइट यहाँ पे रुकती है। elder handreson कहते हैं अब तुम्हारे पास कोई चांस नहीं है, अब ये क्रिस्टल मेरी है। elder bing कहते हैं इस डायरेक्शन में बस एक ही मुयाजिन क्रिस्टल है जो कि अब तुम्हारे पास है और मैंने अपनी डिटेक्शन एबिलिटी से पता किया है कि इसके अलावा तीन और भी मुयाजिन क्रिस्टल हैं और जब तक तुम वहाँ पहुँचोगे तब तक luo feng उसे ले चुका होगा। ये सुनकर elder handreson को बहुत ही गुस्सा आता है और कहते हैं तो ये तुम्हारी साजिश थी और तुम जानबूझकर मुझे यहाँ लाए हो, लेकिन ये मत भूलो कि मेरे टीम के लोग भी वहाँ होंगे। luo feng को तो मैं बाद में देख लूंगा, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय करूंगा। जिसपे elder bing कहते हैं luo feng आप जैसे थर्ड एल्डर से भी नहीं डरता है तो वो आपकी टीम ऑर्डिनरी एल्डर से क्या डरेगा। अगर आप मुझे अभी डिस्ट्रॉय करते हो तो आप उन तीन क्रिस्टल को लेने का चांस खो दोगे। elder handreson हंसते हुए कहते हैं मुझे नहीं पता मेरी टीम के लोग luo feng को बीट कर पाएंगे या नहीं, लेकिन मुझे इतना जरूर पता है कि आज मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय करूंगा। फिर सीन चेंज होता है और हम देखते हैं यूरोप के एक वॉरियर जमीन पे नीचे घायल पड़ा था। आगे हम देखते हैं लुओ फेंग व्हाइट क्रिस्टल के साथ वहाँ खड़ा था, जिसका साफ मतलब है कि लुओ फेंग और उस वॉरियर के दरमियान फाइट हुई होगी और ये घायल होकर नीचे गिर गया। आगे लुओ फेंग उन तीन क्रिस्टल को लेकर वहाँ से चला जाता है। फिर हेवनली फॉरबिडन सेटल से जाते हुए कहता है, अच्छा हुआ कि एल्डर बीइंग मो हैंडरसन को डिस्ट्रैक्ट करके दूसरी डायरेक्शन में ले गए, इससे मैं बड़े आसानी से दूसरे एल्डर को डिफीट कर सकता हूँ। फिर वो देखता है लेक में हलचल होती है और अचानक ही उस लेक से फोर्थ एल्डर की दो वेपन बाहर आती है। लुओ फेंग भी फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है और फ्लाइंग नाइफ से उन वेपन को रोक देता है। आगे वो दोनों वेपन वापस लेक के ऊपर आती है। आगे फोर्थ एल्डर लेक से बाहर आते हैं। लुओ फेंग कहता है, तो क्या फिर से आप मुझसे फाइट करना चाहते हो? और जब मैं थर्ड एल्डर से फाइट कर रहा था तब मैंने आपकी स्पिरिचुअल एनर्जी को फील किया था। फोर्थ एल्डर कहते हैं, तुमने फील तो जरूर किया था लेकिन तुमने इग्नोर कर दिया। लुओ फेंग कहता है, ऐसा इसलिए क्योंकि आपने बीच में इंटरफेयर नहीं किया था, और वैसे भी साउथ के साइड काफी ज्यादा अमाउंट में मुयाजिन क्रिस्टल है, तो किसकी नीयत नहीं बदलेगी और आपको अमेरिका के लोगों से छुटकारा पाने के लिए मेरी जरूरत है ताकि आपकी अलायंस टूट ना पाए। जिसपे एल्डर ईस्ट कहते हैं, कुछ चीजें बिना कहे ही की जाती है और ऐसी चीज काफी खतरनाक होती है। लुओ फेंग कहता है, जूनियर होने के नाते मैं आपको रिमाइंड कर दूं, न्यू जनरेशन प्रीवियस जनरेशन को सरपास कर लेती है। फोर्थ एल्डर कहते हैं, अगर हम बिखर भी गए तब भी एक्सट्रीम मार्शल हॉल में ज्यादा कुछ चेंज नहीं होगा। लुओ फेंग कहता है, भले ही हम एक साथ तीन एलाइज से फाइट करें लेकिन हम नहीं डरेंगे। और दोनों एक साथ कहते हैं, मुयाजिन क्रिस्टल हमारा है। दूसरी तरफ हम देखते हैं elder Bing elder Mo Henderson के अटैक से घायल हो गए थे और एल्डर मो हैंडरसन गुस्से से वहाँ से जाने लगते हैं क्योंकि उन्हें उन तीन क्रिस्टल को लेना था। लेकिन एल्डर बीइंग जल्दी से उस जख्म को फ्रीज कर देते हैं और हैंडरसन के रास्ते को भी ब्लॉक कर देते हैं और स्वॉर्ड निकालकर फाइट करने के लिए रेडी हो जाते हैं और कहते हैं, तुम सबसे स्ट्रॉन्ग हो लेकिन मैं तुम्हें सबको मारने नहीं दे सकता। एल्डर मो हैंडरसन गुस्से से कहते हैं, तो क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम मुझे रोक पाओगे? हमारे साथ यूरोप और एचआर अलायंस है, हम यूं ही जीत जाएंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं The Beast यूरोप के वॉरियर को मार रहे थे, तभी वहाँ द lion king आते हैं। ये देखकर यीशु गुस्से से रुक जाते हैं। द lion king कहते हैं, मैंने सुना है फर्स्ट एल्डर के गार्ड अकेले ही दो एल्डर को हरा सकते हैं। इसी मौके में वो वॉरियर वहाँ से पीछे हट जाते हैं और कहते हैं, lion king आ गए, मैंने सुना है ये काफी हम्बल और केयरफुल हैं। इधर lion king यीशु से कहते हैं, क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ मुयाजिन क्रिस्टल कहाँ मिलेगा? यीशु कहते हैं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, अगर तुम मुझसे फाइट करना चाहते हो तो कर सकते हो। जिसपे lion king हवा में बैठकर अपने वेपन को बाहर निकालते हैं। इधर The Beast काफी तेजी से lion king पे अटैक करते हैं, लेकिन lion king उस अटैक को डॉज कर लेते हैं और अब इन दोनों में काफी शानदार फाइट होती है। The Beast लगातार lion king पे अटैक कर रहा था और lion king उसके सभी अटैक को डॉज कर रहा था, लेकिन इस बार यीशु lion king को काफी जोरदार किक मारता है और वो दोनों वॉरियर इस फाइट को देख रहे थे और आपस में डिस्कस करते हैं कि कौन इस फाइट को जीतेगा।
एक वॉरियर कहता है, lion king इस अटैक से बच जाएंगे। दूसरी तरफ उन दोनों में काफी शानदार फाइट हो रही थी। lion king येसु को एक पंच मारते हैं और ये काफी पावरफुल पंच था जिससे येसु तो काफी दूर जाकर गिरते हैं। और अब येसु बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं। उनका गुस्सा अपने पीक पे था, यहाँ तक कि उनके बॉडी से रेड फ्लेम बाहर आती है। ये देखकर वो दोनों वॉरियर कहते हैं, येसु अब बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गए हैं। इधर येसु बीस्ट जैसा काफी तेजी से lion king की तरफ बढ़ते हैं और वो lion king पे बहुत ही पावरफुल अटैक करते हैं और वो लगातार lion king को मार रहे थे। फिर वो एक जोरदार पंच उसके पेट में मारते हैं और उसके पैर को पकड़कर जमीन में नीचे पटक देते हैं। lion king को उसके अटैक को डॉज करने का मौका नहीं मिल रहा था, इसलिए वो अपने पैर को उनसे छुड़ाते हैं, लेकिन फिर भी येसु के अटैक से नहीं बच पा रहे थे। बीस्ट लगातार उन पे अटैक कर रहे थे और अब येसु lion king पे बहुत ही पावरफुल पंच मारते हैं जिससे lion king बहुत ही दूर चले जाते हैं। वो दोनों वो ये डिस्कस करते हैं, ये अटैक पहले से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अब येसु लायन से पहले दूसरे साइड आ गए थे और फिर से उन पे पावरफुल पंच मारते हैं जिससे lion king को काफी ज्यादा दर्द होता है और वो दर्द के मारे चीखते हैं। अब नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे क्या lion king येसु से जीत पाएंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट पार्ट आपसे मिस ना हो और आप हमें थैंक्स बटन का यूज करके सपोर्ट कर सकते हो।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.